Hello friends, welcome to Nand Kishore classes. आज Ratio and Proportion का बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करने वाले हैं। ये हमें हमारे किसी व्यूअर ने सेंड किया है। ए अपॉन बी की वैल्यू टू बाई थ्री है, बी अपॉन सी की वैल्यू फोर बाई फाइव है। तो बताइए A plus B over B plus C की वैल्यू क्या होगी। अगर आपको इसका आंसर पता है तो इसे कमेंट बॉक्स में लिखिए। हमारे आज के वीडियो में इसी क्वेश्चन को करने के डिफरेंट मेथड्स हम सीखेंगे, ठीक है, क्योंकि maths है, डिफरेंट कंसेप्ट्स के साथ सेम क्वेश्चन को किया जा सकता है, तो अलग अलग टेक्निक्स होती हैं, तो सभी तरह की टेक्निक्स ही आनी चाहिए। तो आज हम इस कंसेप्ट को कवर करने वाले हैं। सबसे पहले Basic Concept देखते हैं। अगर ऐसा क्वेश्चन हो तो मैंने देखा कि A upon B two by three given है, दूसरी वैल्यू है बी अपॉन सी, वो कितनी है फोर बाई फाइव। बेसिकली मैंने दिमाग क्या लगाया कि b के सामने यहाँ थ्री आ रहा है, b के सामने यहाँ फोर आ रहा है। आप देख रहे हो, यहाँ b के सामने थ्री है, यहाँ b के सामने फोर है। हमने क्या करना है, b को सेम बनाना है। फ्रैक्शन है ना, इक्विवेलेंट फ्रैक्शन लिखनी है। तो b के सामने जो यहाँ थ्री है और b के सामने जो यहाँ फोर है, इन दोनों का एलसीएम ले लो। जैसे फोर और थ्री का एलसीएम क्या होता है, ट्वेल्व। तो आप इक्विवेलेंट फ्रैक्शन लिखिए जिसमें b के सामने ट्वेल्व बनता हो दोनों में, बस इतना काम करना है। अगर दोनों में ट्वेल्व बनता है तो कैसे बनेगा वो देखते हैं हम। जैसे कि अब b के सामने थ्री है, मुझे ट्वेल्व बनाना है, तो मुझे क्या करना पड़ेगा, इस थ्री को फोर से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो same way obviously equivalent fraction लिखनी है, तो ऊपर वाले टू को भी फोर से करना पड़ेगा। तो ये बन गया मेरे पास eight by twelve. A by B क्या बन गया, एट बाई ट्वेल्व बन गया। अब इसी तरह से इस b के सामने फोर है तो इसको भी ट्वेल्व बनाना है, फोर है तो थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे, तो फिर डिनोमिनेटर फाइव को भी थ्री से करेंगे, तो four time three is twelve, five point five time three is fifteen. अब आप देखो, आपको आंसर निकाल, मेरे पास a के सामने क्या है, एट है, b के सामने क्या है, ट्वेल्व है। मुझे आंसर निकालना है किसका, a plus B over B plus C का। तो a के सामने वाली वैल्यू एट, b के सामने वाली वैल्यू ट्वेल्व। नीचे देखो c के सामने क्या आता है, फिफ्टीन आता है, b के सामने तो ट्वेल्व है ही, तो ट्वेल्व प्लस फिफ्टीन, क्या आंसर आएगा, ट्वेंटी ओवर ट्वेंटी सेवन। तो A option is correct answer. लेकिन एक और मेथड करते हैं। अब नेक्स्ट मेथड देखिए इसी क्वेश्चन को करने का किस तरह से करते हैं। जैसे आपको ए रेशो बी और बी रेशो सी गिवन है, तो हम A ratio B ratio C इकट्ठा लिखते हैं, क्योंकि हम पहले ए बी और सी तीनों की इकट्ठी रेशो निकालेंगे। उसकी ट्रिक क्या होती है, A upon B two by three है ना, तो यहाँ पर टू इज टू थ्री लिख लीजिए।
B ratio C four is to five है, तो बी रेशो सी के नीचे यहाँ पर फोर इज टू फाइव। अभी तो जो गिवन है उसको लिखने का एक तरीका बनाया है। दो खाली जगह, एक इधर वाली एक इधर वाली। क्या करो, इस थ्री के आगे ये थ्री आगे भी लिखना है, ये फोर है, फिर इधर वाली खाली जगह पे फोर लिख दो, बस यही करना है। इनको मल्टीप्लाई कर दो, जैसे फोर को टू से मल्टीप्लाई किया एट, फोर को थ्री से मल्टीप्लाई किया twelve, five time three is fifteen. अभी देख लो सेम वैल्यूज आ गई, ए के सामने एट आ रहा है, बी के सामने ट्वेल्व आ रहा है, सी के सामने फिफ्टीन आ रहा है। जिसको जैसा मेथड समझ आए उसी तरह से कर सकता है। आगे सेम ही करना है, इसको ए ले लीजिए, इसको बी ले लीजिए, इसको सी ले लीजिए। तो दो मेथड हम कवर कर चुके हैं, एक और मेथड करते हैं। बेसिक मेथड क्या है इसका, उस मेथड से भी करते हैं। आगे देखिए थर्ड मेथड, बिल्कुल बेसिक मेथड से करेंगे। जैसे कि ए अपॉन बी किसके इक्वल गिवन है, टू अपॉन थ्री के। हम एक काम करते हैं, यहां से क्रॉस मल्टीप्लाई करते हैं, थ्री ए से मल्टीप्लाई हो जाएगा, बी टू से हो जाएगा, तो यहां से ये टू नीचे ले आइए, dividing both sides by two. तो ये देखो बी की वैल्यू निकाल लो, बी की वैल्यू आ गई three A by two in terms of A निकाल दी। अब इधर वाले रिलेशन पे चलते हैं। क्या रिलेशन था हमारे पास, B upon C equal to four by five. B की वैल्यू यहाँ भरें पहले, बी की जगह पर three A by two fill कर दिया, नीचे सी है मैं उसको दूसरी तरफ ले जाता हूँ तो क्या बनेगा, फोर सी अपॉन फाइव। ये देखिए अब सी की वैल्यू निकालते हैं, ये फाइव इधर ले जाओ, फोर नीचे आ जाएगा, क्रॉस मल्टीप्लाई, सी की वैल्यू आ जाएगी। अब सी की वैल्यू कितनी आई, मैं यहां लिख रहा हूं, five time three is fifteen, A तो है ही, नीचे फोर टाइम टू इज एट। आपने एक बात नोट की, बी की वैल्यू में भी ए आ रहा है, सी की वैल्यू में भी ए आ रहा है। अब हम सीधा अपना क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं, A plus B over B plus C. A की वैल्यू तो ए ही रहेगी, मत चेंज करिए। बी की जगह पर three A upon two fill कर देते हैं, बी प्लस सी है नीचे, बी की जगह पर थ्री ए बाई टू, क्योंकि ये वैल्यूज हम निकाल चुके हैं, सी की जगह पर फिफ्टीन ए अपॉन एट।
छोटी सी कैलकुलेशन है, इसको सॉल्व करेंगे, ऊपर फ्रैक्शन सॉल्व करेंगे। टू को ए से मल्टीप्लाई किया two a, two a plus three a five a, ऊपर आप देखोगे तो ये बनेगा जी five a upon two. Fractions को ऐड कैसे करते हैं ये आना चाहिए। नीचे एट, ये बनेगा <clears throat> एट एलसीएम आएगा ना टू और एट का, तो डिनोमिनेटर तो इसका एट ही रहने वाला है। Two time four is eight, four को थ्री से किया twelve, twelve plus fifteen twenty seven, तो ये बना गया जी ट्वेंटी सेवन ए। अब आप देखिए थोड़ी सी कैलकुलेशन बाकी है, ये नीचे वाला एट जो है सबसे ऊपर चला जाएगा, फाइव ए से एट मल्टीप्लाई हो जाएगा, नीचे वाला टू जो है वो ट्वेंटी सेवन से मल्टीप्लाई हो जाएगा। जो कटता है काट दें। अब देखो ए से ए कट गया, टू के टेबल पे एट कटेगा फोर ज़ार, फाइव टाइम फोर इज ट्वेंटी और डिनोमिनेटर क्या आएगा ट्वेंटी सेवन। ये बिल्कुल बेसिक मेथड जो क्लासेस में करवाया जाता है, स्कूलिंग में कह सकते हैं, लेकिन जो हमने फर्स्ट टू मेथड्स किए थे वो ट्रिक्स थे competitive exams में यूज़ करने के लिए। ये लेंदी मेथड्स हैं लेकिन ये Basic Concepts हैं, ये भी आने चाहिए। आई होप आपको तीनों मेथड्स अच्छे से क्लियर हो गए होंगे। अब आपको जो जहां जैसी रिक्वायरमेंट है, चाहे किसी competitive exams में या किसी स्कूल एग्जाम में, आप उसी तरह का मेथड ऑप्ट कर सकते हैं। अगर आपको आज का वीडियो समझ आया है, अच्छे से समझ आ गया है, अच्छे से पसंद भी आ गया है, तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर जरूर करिए। Thank you so much.